हेलो नमस्ते, स्वागत है आप लोग को मेरे चैनल में। मेरा नाम है स्वागत और आप देख रहे हैं The Market Place. तो आज एक बहुत बड़ा सीरियस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है operator mindset, कि operator कैसे सोचता है, how to crack operator trap. Simple चीज़ है। तो सबसे पहले ये जानना चाहिए कि operator होता कौन है। ये मार्केट को जो चलाता है, जो मूवमेंट मार्केट में आता है, बाइंग के तरफ सेलिंग के तरफ अचानक जो मूवमेंट आता है, तो ये हमेशा बिग प्लेयर करते हैं, उनको हम operator बोलते हैं, क्योंकि उनके पास एक्सपीरियंस भी ज़्यादा होता है और उनके पास कैपिटल भी ज़्यादा होता है। हम लोग तो एक छोटा सा, मैं बोलूँगा तो छोटा सा चूहे के जैसा है, दाना चोरी करने जाते हैं, थोड़ा सा पैसा चोरी करने जाते हैं, पर मेन जो है हाथी वो है operator. अब समझ में आ गया बेसिक चीज़। अब हम लोग का एक नॉर्मली मैं जैसे मैसेज मेरे को आता है तो वो चीज़ मैं फील करता हूँ कि बहुत सारे लोगों का ये समझ में आता है कि सर हम लोग जहाँ पे trade लिए वहीं से मार्केट रिवर्स होता है, हम ऐसा होगा तो कभी प्रॉफिट कर ही नहीं सकते। सिंपल चीज़ है, नाइन्टी परसेंट लोग यहाँ पे लूज करते हैं, डेफिनेटली एग्री करता हूँ, पर वो ऐसा नाइन टेन परसेंट लोग क्या करते हैं जिसके कारण वो लॉसेस नहीं करते, हमको उसको फोकस करना है। अगर वो क्रैक कर लिया ना, फिर हम लोग भी उस रेंज के अंदर आ जाएंगे। और वो टेन परसेंट लोग होते कौन है जो प्रॉफिट बना लेते हैं और क्या देख के वो बनाते हैं। आप तो ट्रैप हो जाते हो, आप trade करते हो, रिवर्स में चला जाता है, बाकी वो दस परसेंट क्या सोच के trade करते हैं। तो सबसे पहले एक चीज़ आपको क्लियर करना पड़ेगा, operator भी एक आदमी है, आप भी एक आदमी हो, इंसान हो, दोनों इंसान है। तो वो ऐसा कैसे सोचता है जो आप सोच नहीं पा रहे हो, उसको हम लोग टारगेट करते हैं। तो बेसिक चीज़ है, उसके पास ज़्यादा बड़ा पैसा है। अभी स्क्रीन में मैं दिखाने वाला हूँ, सब चीज़ दिखाऊंगा, ध्यान से पूरा अच्छे से देखना कैसे ट्रैप करता है, कैसे बचना है, सारे आज मैंने पोस्टमार्टम करने वाला हूँ आप लोग के सामने लाइव प्रूफ के साथ। ओके, तो उन्होंने क्या करते हैं, operator किस लिए मार्केट में पैसा लगाता है, क्योंकि उसको और पैसा चाहिए, सबको यहाँ पे पैसा ही चाहिए, कोई लूजिंग करने यहाँ पे आता ही नहीं है, सिंपल चीज़ है। तो वो चाहता है कि आप ऐसा कुछ मैं दिखाऊं जिसको देख के आप लोग इंटरेस्ट हो जाओ और आप लोग उसमें आ जाओ, जो कि मैंने फिर उससे छीन लूँ। मतलब आपको खाना दे के भूखा भूखा रखेगा दो दिन और आपके सामने खाना रखेगा, जब आप भाग के आओगे खाने के लिए वापस वो खाना ले लेगा आपके सामने से। उसके बाद जो हाल होता है वो यहाँ पे मार्केट करता है आप लोग के साथ। तो इसको हम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, अभी स्क्रीन में जाएंगे, बढ़िया से समझेंगे। आ जाओ स्क्रीन पे। जैसे कि हम लोग अभी ये स्क्रीन में आ गए, ये हमारा आज का live trade, आज तो नहीं बोलूँगा क्योंकि वीडियो आज जो अपलोड हो रहा है ये कल का live trade है। हम लोग हर दिन live trade करते हैं और हम ये live trade का सब प्रॉफिट बना हुआ रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये सब live trade का प्रॉफिट है, live trade में trade लिया हुआ है सारे, कोई ऐसा सीक्रेट नहीं है, वीडियो पड़ा है स्ट्रीम में, उठा के आप इजीली देख सकते हो। हम लोग live trade में हमेशा प्लान करते हैं और ऐसे कैसे प्लान कर सक करते हैं कि हम लोग बच जाते हैं, बाकी लोग पिट जाते हैं, उसको अभी समझेंगे। जैसे ये कल का live trade था, यहाँ पे क्या हुआ था, मैं ट्रैप भी दिखाऊंगा कैसे होता है। यहाँ पे मार्केट जैसे प्रीवियस डे में एक ट्रेंड लाइन को फॉलो किया था, यहाँ पे अगर बोलूँगा यहाँ पे एक दो तीन बार फॉलो किया था, तो फिर मार्केट ओपन हुआ इस जगह में। तो operator क्या करेगा सबसे पहले, अगर इस जगह में ओपन होता है, अभी मार्केट बाइंग में चल रहा था, आपको पता है market gap up gap up gap up ऐसा चल रहा था। तो यहाँ पे जब ओपन होता है ना, लोग बोलते हैं कि यहाँ से ये बाइंग में जाए क्योंकि मार्केट तो स्ट्रांग है, पर ऐसा होता नहीं है। यहाँ पे जो लोग बाय किए हैं कॉल बीटीएसटी लेके, तो ऑब्वियसली कोई ना कोई तो गया होगा, क्योंकि तीन पच्चीस में बहुत सारे लोग बाय करते हैं, ठीक है, कॉल के लिए। तो जो भी यहाँ पे कॉल लेके जाता है तो operator सबसे पहले उसको पैसा तो चाहिए, वो आया तो इसलिए, तो डेफिनेटली इसी जगह से वो रिजेक्शन लिया था और इसको खा के गया था। और हम लोग का एक प्लान है यहाँ पे, अब मैं ट्रैपिंग बताऊंगा। और यहाँ पे आज एक ट्रेंड लाइन था, इसको ब्रेकआउट किया तो ये फॉल हम लोग यहाँ पे एंट्री किए थे, ठीक है। अब ये तो इजी trade है, ये अगर बोलोगे तो बहुत इजी trade है, इतना तो समझ में आते हैं। ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हम लोग रैली किए, ये कैप्चर किए, नो इशू। बाकी ट्रैप कैसे करता है <clears throat> वो जानना सबसे ज़्यादा जरूरी है। अभी देखना स्क्रीन पे ध्यान से, यहाँ पे मैंने क्या क्या कर रहा था, क्यों ये trade को कैप्चर कर रहा था, क्या देख के कर रहा था, ये इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। जैसे ये जो trade है ये ब्रेकआउट हुआ, सीधा यहाँ पे फॉल आया, ये कंटिन्यू फॉल हो रहा था, तो ये trade ईजी है। मैं थोड़ा रिस्क trade बताने वाला हूँ, कहाँ लोग घुसते हैं एक्चुअली में। यहाँ पे एक चीज़ देखोगे, ये trade मैंने यहाँ पे लिया, तो इसके पीछे रीजन क्या है, मैंने पर्टिकुलर ये trade इस जगह में ही क्यों लिया। मैंने यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पे ले सकता था, तो मैंने इस जगह में लेने का। operator क्या करता है नॉर्मली, अगर उसको ट्रैप करना होता है ना, कैसे करता है, ये इसको ब्रेकआउट दिया और ये और एक कैंडल बनाया, तो यहाँ पे बहुत सारे लोग ये trade को मिस कर दिए होंगे, ऊपर में जो दो trade हुआ है, तो वो लोग ट्राई करेंगे यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है ना, तो ये दो trade तो हमसे छूट गया, अब हम यहाँ पे पी ले लेंगे। उसके बाद ये मार्केट ने क्या किया, इतना बड़ा कैंडल बना दिया जो कि जो भी वो बंदा अगर लॉसेस स्टॉप लॉस नहीं लगाया होगा तो उसका 50% कैपिटल तो यहीं पे वाइप आउट कर दिया operator ने, क्योंकि operator को भी अच्छे से पता है आप जब वो trade मिस होता है तो आप रिग्रेट फील करके घुसते हो मार्केट में, क्योंकि आपका बेसिक थोड़ा सा लूज है। तो यहाँ पे पर हम लोग यहाँ पे क्यों ये trade इस कैंडल में क्यों लिए, सिंपल चीज है, जब ऐसा कभी कैंडल ब्रेकआउट करता है, ध्यान से रखना, सबसे ज्यादा ट्रैप होते हैं ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन में, सबसे ज्यादा ट्रैप करता है operator ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन, और कहीं उसके पास ज्यादा ऑप्शन नहीं रहता, क्योंकि उसको पता है अगर कोई बिगनर आएगा तो डेफिनेटली वो सबसे पहला अगर किसी चीज को सीखेगा तो वो है सपोर्ट और रेजिस्टेंस, टेक्निकल एनालिसिस हर कोई सीखता है, ये आप जानते हो। तो ये क्या करेगा ना, तो जब आप कोई भी बंदा आएगा तो सबसे पहले सीखेगा सपोर्ट टूटता है तो नीचे गिरता है, रेजिस्टेंस टूटता है तो ऊपर जाता है, उसको नॉर्मली यही सिखाया जाता है कि ये ब्रेकआउट हो गया तो ऊपर भागता है, ये होता भी है, पर operator उसी का फायदा उठाता है। कैसे, ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट किया, यहाँ पे एक बंदा ने नहीं घुसा है, यहाँ पे ये घुसेगा, पुट ले लेगा, ये ट्रैप कर लिया उसको और स्टॉप लॉस खा दिया। पर एक्चुअल में आपको घुसना कब है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। जब ऐसे ब्रेकआउट करता है ना, आपको ज़्यादा से ज़्यादा टेन मिनट आपको देना होगा मार्केट को, टेन मिनट, कोई जल्दी मत करना, सिंपल मैं जो तरीका अप्लाई करता हूँ आपको बता रहा हूँ, ठीक है, फ्री में बता रहा हूँ, इसको लोग क्लासेस में बताते हैं।
टेन मिनट आपको और इन्वेस्ट करना है, इतना टाइम बैठ ही गए तो और दस मिनट सही आपको वेट करना है। अगर ऐसा कोई ब्रेकआउट होता है तो आपने क्या करना है, इसका एक स्विंग मार देना है, ये रेड कैंडल का एक स्विंग। तो ये क्या हुआ, नेक्स्ट कैंडल ये सीधा निकल गया, नो इशू। हमको हमेशा ग्रीन कैंडल नहीं तो एक टेस्ट कैंडल चाहिए। रेड कैंडल यहाँ पे बना तो इसका ही एक स्विंग मार देना कि अगर स्विंग, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है जब मार्केट सपोर्ट को तोड़ता है या रेजिस्टेंस को तोड़ता है, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी होता है और operator भी गेम करता है। तब वो क्या करता है, मार्केट को इस जगह में लेके आता है, फिर ये निकलता है। मैं हमेशा आप लोग को बोलता हूँ स्ट्रीम में आप लोग जो होंगे येस करके बोलना, स्विंग निकलेगा तो जाना, स्विंग निकलेगा तो जाना। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, सिंपल चीज़ है, ये यहाँ पे बनाया और ये दोनों का स्विंग हो गया, ये स्विंग मतलब ये दोनों का लो हो गया। तो आपको वेट करना है ये ब्रेकआउट कहाँ कर रहा है, कौन सा कैंडल किया, यहाँ पे आके ये कैंडल ब्रेकआउट किया। उसके बाद अगर आप ट्रेड करोगे नेक्स्ट कैंडल में तो ये डेफिनेटली प्रॉफिट वाला चीज़ आपको मिलता है। सेम चीज़ इसको थोड़ा सा और ऊपर ले लूँगा, देखो और एक चीज़ दिखाता हूँ, ध्यान से देखना। यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे भी मार्केट ने ब्रेकआउट किया ये वाला सपोर्ट को, ये भी आपका एक सपोर्ट था, सपोर्ट रेजिस्टेंस आप सीख गए हो। यहाँ पे क्या हुआ, नेक्स्ट कैंडल ग्रीन बना, तो आपने क्या करना है, ये दोनों का स्विंग को मार्क कर देना है। क्या ये स्विंग निकाला, क्या नहीं निकाला, मतलब आप बच गए operator ट्रैप से। और operator यहाँ पे जो इस कैंडल में गया होगा, ये सपोर्ट को ब्रेक किया होगा तो उसको ये ट्रैप किया होगा। इजी है, बहुत ईजी है। सेम यहाँ पे ये निकला तो आप एक सिंपल स्विंग निकाल देना, ये स्विंग नहीं निकल रहा है तो फिर ये ट्रैप है। आपको एक बढ़िया सा ट्रैप दिखाता हूँ, ध्यान से देखना स्विंग कितना काम आता है, मैं अभी बताने वाला हूँ आपको, ध्यान से देखना। प्रीवियस में जाओगे, यहाँ पे ये सब live trade का पड़ा है, कोई ऐसा मेरा पर्सनल व्यू है नहीं। देखो यहाँ पे क्या किया मार्केट ने, ये नीचे आया तो एक बहुत बड़ा ग्रीन कैंडल बनाया। जब बहुत बड़ा ग्रीन कैंडल इतना बड़ा बनता है ना तो नया लोग के पास पेशेंस होता ही नहीं है। तो आपको क्या करना है, इसका एक स्विंग बनाना है। ग्रीन कैंडल ब्रेकआउट हुआ, कुछ नहीं करना है, जिस कैंडल ने ब्रेकआउट दिएगा उसका टॉप को लेकर एक मार्क कर देना होता है। ये कभी भी operator ऐसा ट्रैप कर ही नहीं सकता, मैं जो फार्मूला बता रहा हूँ। दोनों इसको मार्क कर देना, नेक्स्ट कैंडल रेड बना, इसके अंदर बना कि नहीं, ये बॉडी के अंदर बना, इसका बॉडी है, तो फिर आपको वेट करना है। तीसरा कैंडल इसको तोड़ेगा तो डेफिनेटली ये मूव देगा, पर तीसरा कैंडल तोड़ा किया, रिवर्सल में आया। जब ये रिवर्सल में आया और इसके नीचे निकलना चालू किया, हम लोग लाइव स्ट्रीम में एक डाउन का ट्रेड किए थे क्योंकि ये operator ट्रैप कर रहा है। क्यों ट्रैप कर रहा है, क्योंकि जो इस कैंडल में गया होगा इसका नीचे स्टॉप लॉस लगाया और डेफिनेटली स्टॉप लॉस हॉट करने आएगा और हम प्रॉफिट वहां पे बुक करेंगे। सिंपल चीज है। और ये फ्लो फ्लो में चला गया तो then no issue. और एक चीज देखो, ध्यान से देखो, वो कैसे आपका माइंड को रीड करता है वो मैं दिखाता हूँ, ध्यान से देखना। यहाँ पे देखो अभी आपका मार्केट कैसा चल रहा है, अगर अभी एक दो दिन से गिर रहा है, बाकी ये जो दिन का है ये कौन सा तारीख है, तीन तारीख के आसपास है। Market back to back gap up gap up, ये भी देखो गैप अप ही है। यहाँ पे देखो ये गैप अप है, सिंपल है। तो ये जो गैप अप हो रहा है ना, लोग एक्साइटमेंट में चल रहे हैं कि चलो मोदी सरकार आएगा, जो भी आएगा, मार्केट अभी बहुत स्ट्रांग है, बुलिश है, तो इसका फायदा operator उठाता है। सिंपल चीज है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देख रहे हो ना, मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, छोटा सा ग्रीन कैंडल यहाँ पे देखो ये इसके ऊपर आ गया। जब ये ब्रेकआउट दिया ना, 90% लोग इस दिन का डेट में जाकर लोग 90% लोग मुझे पिन कर रहे थे सर हम कॉल लेंगे, 90%, क्योंकि ब्रेकआउट दे रहा है सर निकल जाएगा क्योंकि मार्केट स्ट्रांग है। भाई सिंपल चीज है, जो यहाँ पे कॉल लिया है बड़ा प्लेयर जो भी लिया होगा तो उसका स्टॉप लॉस यहीं पे होगा ना।
और ये गैप अप ओपन हुआ ना पहला, दूसरा है ब्रेकडाउन, ये ब्रेकआउट कर दिया, तो जो बंदा यहाँ पे नहीं लिया होगा, मिस कर दिया होगा कॉल लेना, तो वो कहाँ घुसेगा, यहाँ पे घुसेगा ना। मान लो यहाँ पे आपने कॉल नहीं लिया, बीटीएसटी बहुत सारे लोग लिया, आपने नहीं लिया, ये मार्केट को आपने एंजॉय नहीं किया, तो आपने यहाँ पे घुसोगे डेफिनेटली, क्योंकि आपका तो trade छूटा है भाई, ऐसा ना हो कि ये भी छूट जाए। तो यहाँ पे जब घुसोगे तो ये रेड कैंडल बनाया, तो हम लोग एक स्विंग मार्क किए थे, ड्रॉ किया हुआ है पहले से, ग्रीन लाइन को देखोगे तो ड्रॉ किया हुआ है। ये स्विंग निकाला क्या, नेक्स्ट कैंडल, तीसरा कैंडल इसके ऊपर ऐसे क्लोज दिया क्या, नहीं दिया ना, तो आपको डेफिनेटली वेट करना है ये कब इस जोन के अंदर आएगा। अगर ये इस जोन के अंदर आया तो डेफिनेटली ट्रैप करेगा। और सिंपल चीज़ है, आपको क्या करना है, अगर इसका कोई भी सिनेरियो होता है, जो भी मार्केट का पहला कैंडल होता है उसका लो को मार्क कर देना। अगर उसका लो को मार्केट ने टच कर दिया तो फिर ये धड़ांग से नीचे गिरेगा। और ये trade हम लोग कैप्चर किए थे, लगभग एक नंबर trade था, अगर मैं बोलूँ वन फोर्टी पॉइंट समथिंग ये निफ्टी फिफ्टी का कैप्चर हुआ था। कैसे operator ट्रैप करता है। और यहाँ पे भी देखो, मैं हमारा trade कहाँ पे होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। trade कहाँ पे होता है, ब्रेकआउट होता है तो ब्रेकआउट होने के बाद तुरंत होता है क्या, नहीं होता है। क्यों, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये रेड कैंडल ने ब्रेकआउट किया, देखना ध्यान से, रेड कैंडल ने ब्रेकआउट किया। लोग सबसे ज्यादा इशू यहाँ पे होता है। मैंने क्या बोला आपको, दस मिनट देना है आपको, टेन मिनट देना है आपको, सिर्फ और सिर्फ दस मिनट। ब्रेकआउट हो गया, उसके बाद दस मिनट कहाँ होता है, पहला पांच मिनट का कैंडल ये है, दूसरा पांच मिनट का कैंडल यहाँ पे है। तो दस मिनट में आपको क्या दिख रहा है, ये तो ब्रेकआउट तो हुआ, बाकी ये जो स्विंग है, इसका जो लो है, ये कैंडल का बॉडी है, इसको ये दोनों कैंडल नहीं निकाल पाया। तीसरा कैंडल है यहाँ पे निकाला, जब तीसरा कैंडल निकाला तो ये डेफिनेटली रैली मिलता है। सौ में से 90 परसेंट टाइम, 95 परसेंट टाइम ये रैली मिलता है। लोग इसीलिए 90 परसेंट लूज करते हैं इस मार्केट में, क्योंकि 90 परसेंट लोग यहाँ पे घुसते हैं, दस परसेंट लोग यहाँ पे घुसेंगे। आ गया समझ में कि 90 परसेंट क्यों लूज करते हैं भाई? सिंपल चीज़ है, 90 परसेंट लोग सीधे सीधा पढ़े हैं प्राइस एक्शन और रेजिस्टेंस सपोर्ट टूटता है तो फिर ये रैली देखता है। पर यहाँ पे जब वो एंट्री करेंगे, पी लेंगे, ये ग्रीन कैंडल आके उनका स्टॉप लॉस, जहां पे सारे एंट्री किया वहीं से मार्केट रिवर्स हो गया। ये आपके सामने ही ये trade है और हम लोग ये सारे live trade किए हैं, पढ़ा है, आप इजीली देख सकते हो। आप मेरे साथ जुड़ना है तो live trade में भी जुड़ सकते हो, हर दिन नौ बजे हम लोग आ जाते हैं, ठीक है। सेम यहाँ पे इस जगह में जो 90 परसेंट लूज करते हैं मार्केट में, आप एक एग्जाम्पल देते हो, 90 परसेंट लोग यहाँ पे संभाल ही नहीं पाएंगे, यहीं पे कॉल ले लेंगे सी। दस परसेंट जो चालाक है और जो सोच सकता है operator के जैसा कि operator इतना इजीली कैसे दे सकता है पैसा, जबकि वो उसके पास एक्सपीरियंस ज़्यादा है, उसके पास बीस हज़ार करोड़ पचास हज़ार करोड़ है, और वो इतना इजीली आपको कैसे दे देगा कि ले ले, इतना दानी इंसान तो है नहीं operator, आया तो है आपका पैसा लेने के लिए। तो इतना इजीली जब trade मिलता है ना, अच्छे से प्यारा सा ब्रेकआउट, उसके बाद ये, तब इसको आपने कभी trade मत करना, अवॉइड करना जब तक स्विंग नहीं निकालेगा। और अगर सही में कहीं पे ब्रेकआउट होता है ना, वो आपको घुसने नहीं देता है। सिंपल चीज़ है, ये कैंडल का साइज देख रहे हो, यहाँ पे आप घुस ही नहीं पाओगे, हिम्मत नहीं होगा। फिर यहाँ पे आप जब घुसोगे तो आपको लगेगा अरे ये तो भाई एक सपोर्ट है, मार्केट यहाँ पे तो रिजेक्शन में जा सकता है, पर ये क्या किया मार्केट ने फॉल दे दिया, मतलब आपको ये वाला कैंडल इतना बड़ा बन गया आप घुस नहीं सकते। नेक्स्ट कैंडल सपोर्ट के पास बन रहा है जो कि आप नहीं घुस सकते क्योंकि सपोर्ट में मार्केट रिवर्सल में जा सकता है। फिर यहाँ पे ये कंटिन्यू बैक टू बैक गिर गया, आप घुस नहीं सकते, सिंपल चीजें। तो उसके लिए क्या करना है, आपको जोन आइडेंटिफाई करना है और थिंक operator के जैसा करना है। अगर आप operator होते और आप यहाँ पे क्या करते हैं, अगर आप operator होते यहाँ पे आपने क्या करते, सबसे पहले ये सोचना है। उसके जैसा मैं अगर operator होता यहाँ पे मैं ब्रेकआउट दूंगा, जो लोग यहाँ पे कॉल छोड़ दिए होंगे यहाँ पे ये घुसेंगे और मैं उनका पैसा ये स्टॉप लॉस यही नीचे लगाएंगे, मैं पहले उनका पैसा खा लूंगा। अगर मैं operator होता ऐसा सोचता तो मैं भाई उसी हिसाब से प्लान करूंगा ना, सिंपल चीज़ है। पर आप अगर पढ़ाई के हिसाब से सोचोगे भाई सपोर्ट ब्रेक हुआ, रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ, then फिर आप डेफिनेटली ट्रैप होने वाला हो। तो ये चीज़ आज आपको क्या सीखने को मिला मेरा स्ट्रीम में, सबसे पहला चीज़ है कभी भी ये देखो ये कैसे फॉलिंग हुआ है, मार्केट डे हाई के पास आया, इतना बड़ा बिग बार कैंडल, सब बोलेंगे नहीं साहब कॉल ले लेंगे कॉल ले लेंगे, ये देखो धड़ांग से मार्केट नीचे गिर गया। और ये वाला trade भी हम लोग शायद ने कैप्चर किए थे। यहाँ पे भी देखो, आप कभी भी देखो मेरा कोई भी trade देखो, कोई भी trade देख लो, यहाँ पे भी देखो एक चीज, यहाँ पे operator ने क्या किया है, मार्केट को ऊपर लेकर आया, ब्रेकआउट दिया, आपने यहाँ पे कॉल ले लोगे, फिर ये रेड कैंडल जब बनेगा ना आपका आधा पैसा यहाँ पे स्टॉप लॉस में चला जाएगा। क्लियर है। बाकी यहाँ पे मैंने इसको क्यों मार्क किया है live trade में, मुझे हमेशा स्विंग का इंतजार रहता है। 10 मिनट 10 मिनट ब्रेकआउट के बाद 10 मिनट स्ट्रेटेजी है ये, ब्रेकआउट हो गया, 10 मिनट मैंने वेट कर लिया, नेक्स्ट कैंडल ये इसको निकाल दिया। जब ये निकाला 1 मिनट टाइम फ्रेम में शायद ये एक बुलिश कैंडल बना होगा डेफिनेटली, then जाके मैंने यहाँ पे एक रिस्क लिया और ये टारगेट हम लोग लाइव स्ट्रीम में कैप्चर किए थे। मैंने कभी आप लोग देखे हो क्या कि ब्रेकआउट हो गया और मैंने कॉल का प्लान किया या डाउन का प्लान किया, आप इस कभी नहीं हो सकता, क्योंकि ऐसे ट्रैप मैंने 100 बार फंस चुका हूँ, तभी मुझे समझ में आया, अगर इसको सही में जाना होता है तो फिर ये स्विंग बनाता है। कैसे स्विंग होता है ऐसे, और आपको यहाँ पे घुसना होता है हमेशा। डाउन की तरफ कैसा होता है, मान लो यहाँ पे ये ब्रेकआउट दिया, फिर ऐसा आएगा, फिर ये स्विंग है, आपको यहाँ पे एंट्री होना होता है। सिंपल है, आ गया समझ में? अगर आ गया कैसे सपोर्ट रेजिस्टेंस में आप ट्रा-, ट्रैप ना हो के trade कर सकते हो, तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। अगर मेरे साथ स्ट्रीम में जुड़ा रहना चाहते हो, ऐसे trade कैप्चर करना चाहते हो, तो टेलीग्राम चैनल का लिंक, अ, साइड में है, बारकोड भी साइड में है, ज्वाइन हो जाओ। वहीं पे मैंने लिंक डाल देता हूँ फ्री वाला, जहाँ पे मैंने लाइव trade करता हूँ लाइव, अ, मार्केट में, आप वहाँ से जुड़ के ऐसा अच्छा अच्छा trade कैप्चर कर सकते हो। Thank you very much, thank you. आपका इतना सारा प्यार है, सब्सक्राइब करते हुए जाना, क्योंकि आपको अगर इसमें कुछ वैल्यूबल मिला होगा तो एक सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you very much, thank you.